हेलो दोस्तों, आप लोगों का Neha Kitchen में स्वागत है। आज मैं पेड़े की रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि मैं दो चीज़ों से बनाई हूँ, MILK POWDER और बेसन से। इसके लिए एक कटोरी सेट कर लें। 1/4 कटोरी घी ले रही हूँ, उसी कटोरी से एक कटोरी बेसन लेना है और इसे लो फ्लेम में धीरे धीरे भूनेंगे। इसे कम से कम 6 से 7 मिनट तक लो फ्लेम में भूनना है। घी अगर आपको कम लगे तो इसमें 1-2 टेबल स्पून और घी डाल लेंगे। इसे लगातार चलाते हुए भूनना ज़रूरी है। जब इसमें से सौंधी सौंधी सी खुशबू आने लगे तब समझना चाहिए कि ये हो गया। इसमें थोड़े बहुत लम्स पड़ जाते हैं, लेकिन ये टेंशन की बात नहीं है। जब ये ठंडा हो जाए तो इसे एक जार में ट्रांसफ़र कर लें और इसमें 3/4 कटोरी चीनी डालें। आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें। इसे ग्राइंड कर लेना है। फिर इसे छन्नी से छानना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो कहीं कहीं पे छोटे बड़े दाने मिल सकते हैं, इसलिए इसे अच्छे से छान लें। इसे अच्छे से एक चम्मच से दबाते हुए छान लेंगे। इस तरह से मैं सारे पाउडर को छान ले रही हूँ। इसका एक स्मूथ पाउडर ज़रूरी होता है। फिर से उसी पैन में मैं जिस कटोरी से बेसन नापी थी उसी कटोरी से एक कटोरी दूध ले रही हूँ। दूध को लो फ्लेम में हल्का गर्म कर लेंगे। इसके बाद इसमें एक कटोरी MILK POWDER डालते हुए इसे गाढ़ा कर लेंगे। कोई सा भी MILK POWDER आप ले सकते हैं और इसे इस तरह से मिलाते हुए इसका एक गाढ़ा पेस्ट तैयार कर लेना है। इसमें भी लम्स पड़ते हैं, इसलिए इसे अच्छे से चलाते हुए गाढ़ा करेंगे। अब इसमें जो पाउडर मैं बना के रखी हूँ वो डाल रही हूँ। इसे धीरे धीरे करके मिलाना है। अभी फ्लेम को लो ही रखना है। इस तरह से धीरे धीरे सारे पाउडर को डालते हुए इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और चलाते रहेंगे लगातार।
अब इसे लगातार चलाते हुए धीरे धीरे गाढ़ा कर लेंगे। जब ये एक जगह सिमटने लगे तो समझना चाहिए कि हो गया। चीनी मैं इसमें बेसन के साथ ही पीस ली हूँ। आप चाहें तो चीनी को लास्ट में भी डाल सकते हैं। यदि आपको सूखा पेड़ा बनाना हो तो चीनी को लास्ट में पीस कर डालेंगे। इसे ठंडा होने देना है। बिल्कुल हल्का गर्म में मैं पेड़ा बनाऊंगी। और यदि आपको सूखा पेड़ा बनाना हो तो इस समय ही आपको चीनी पीस कर मिलाना है। इस तरह से एक साइज का बॉल बनाते हुए पेड़ा बना लेंगे। और ये पेड़ा जिस तरह से मावा का पेड़ा लगता है वैसा ही टेस्ट में लगेगा। और थोड़े से इंग्रेडिएंट्स से ये बहुत सारे पेड़े बन जाते हैं। इस तरह से सारा पेड़ा बना लेंगे और इसे 2 से 3 घंटा फ्रिज में रख देंगे। उसके बाद ही इसे खाएं। ये बिल्कुल आपको मावा का पेड़ा जैसा ही लगेगा। और सूखा पेड़ा बनाना हो तो आपको लास्ट में चीनी पीस कर डालना है। जब आपको मीठा खाने का मन करे और कम इंग्रेडिएंट्स हो तो इस तरह का पेड़े बना कर देखें, आपको ज़रूर पसंद आएगा। Thanks for watching.